Everyone, welcome to your channel electrical Padhai. आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे video लेके आई हूँ कि हमारे Unit chart क्या है। इसमें मैं आपको इलेक्ट्रिकल पैरामीटर्स बताऊंगी, मेजरिंग यूनिट बताऊंगी, सिंबल किससे हम लिखते हैं और उसके अलावा शॉर्ट फॉर्म कौन सी यूज़ की जाती है और कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आपको इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है या फिर आपका जो वाइवा होता है उसमें भी आपसे पूछा जा सकता है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं हम video बिना देरी किए, वन बाय वन बताऊंगी, आप प्लीज़ उसे याद कर लेना। Thank you, let's start. सबसे पहले हमारा वोल्टेज, टाइम ना वेस्ट हो इसलिए मैंने पहले से चार्ट बना रखा है, बट वन बाय वन आपको इजीली समझा दूंगी, राइट। सबसे पहले हमारा वोल्टेज, वोल्टेज को लिखने के लिए जो है वो यूनिट वोल्ट होती है। सिंबल इसके लिए हम V use करते हैं या फिर इसके अलावा हम E use कर सकते हैं। और इसका जो फॉर्मूला रहता है V is equals to I R रहता है, जहाँ पे V हमारा voltage, I is for current and R is for resistance. और जो हमारी वोल्टेज रहती है वो सिंगल फेज में 230 के करीब रहती है या 220 भी हो सकती है। वोल्टेज ड्रॉप होने की वजह से वो 200 तक भी जा सकती है। और जो थ्री फेज में रहते हैं वो 415 ही रहती है मोस्टली, इसके आसपास हो जाता है वोल्टेज ड्रॉप होने की वजह से। नेक्स्ट है हमारा करंट। करंट को हम एम्पियर्स में मेजर करते हैं और इस पे भी मैंने video ऑलरेडी अपलोड कर दिया है कि वोल्टेज कम होने से करंट कम होगा कि नहीं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगी, देखना हो तो आप देख सकते हो। और इसको हम आई के साथ डिनोट करते हैं, कहीं कहीं पर हम इसे छोटे आई के साथ भी लिख सकते हैं, स्मॉल आई के साथ। और यहाँ पे जो फॉर्मूला रहता है I is equal to V upon R. अगर आप इससे फॉर्मूला निकालना जानते हैं तो आपको अच्छा रहेगा, एक फॉर्मूला याद करोगे तो आपको तीन क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे I हमारा करंट रहेगा, V is for voltage and R is for our resistance. Next है हमारा रेजिस्टेंस के लिए हर सर्किट की कोई ना कोई रेजिस्टेंस होती है, किसी का भी इनपुट 100 देने पर आउटपुट पूरा नहीं आता है। तो इसमें रेजिस्टेंस का जो रहेगा वो मेजरिंग यूनिट ओहम रहेगा और इसका जो सिंबल है वो ऐसी जो ओ को नीचे से लाइन खींच के वो आप याद कर सकते हो। इसको हम आर के साथ भी लिख सकते हैं और इसका फॉर्मूला रहेगा R is equals to V upon I. Next है हमारा कैपेसिटेंस। कैपेसिटेंस के लिखने के लिए हम फैरेड यूज करते हैं। इसके लिए हम C भी लिख सकते हैं, लेकिन इसकी जो यूनिट रहती है कितने माइक्रोफैरेड का हमारा कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर की कैपेसिटेंस होती है। इसका जो फॉर्मूला रहता है वो चार्ज सॉरी कैपेसिटेंस होता है और इसका डिवाइड जो रहता है चार्ज के साथ और वोल्टेज के साथ। साथ ही में मैंने लिख दिया है कि लास्ट में पेज स्क्रीनशॉट लेते समय आपको याद रह जाए। मोस्टली जो फॉर्मूलाज होते हैं वो एक दूसरे से निकले ही होते हैं। जैसे कि हमारा चार्ज का फॉर्मूला आता है, चार्ज की जो मेजरिंग यूनिट रहती है वो कूलम रहती है और इसको हम Q के साथ लिखते हैं और इसका फॉर्मूला जो रहता है Q is equal to C V, जहाँ पे C हमारी कैपेसिटेंस होती है और V हमारी वोल्टेज रहती है।
नेक्स्ट है हमारा इंडक्टेंस। इंडक्शन जो होती है वो हमारे इंडक्टर की होती है, जिसे हम हेनरी के साथ लिखते हैं। इसके लिए हम एल यूज करते हैं या फिर हमारा एच हम इसके लिए यूज करते हैं। और इसका फॉर्मूला जो रहता है V L is equals to minus L D I upon D T होता है। इसमें डेरिवेटिव यूज किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा पावर। हमारे घर में जो लोड होता है वॉट के हिसाब से होता है, हमारे बल्ब्स वगैरह, ये उसी की पावर की बात कर रही हूँ, जिसे हम डब्ल्यू के साथ लिखते हैं। इसको हम किलो वॉट में भी लिखते हैं, मेगा वॉट में भी हो सकता है या वॉट में भी हो सकता है। पावर का फॉर्मूला जो रहता है वी इंटू आई रहता है। जहाँ पे जैसे ऊपर मैंने वोल्टेज के फॉर्मूले की बात की थी तो वो आई इंटू आर रहता है, तो इसके लिए आई इंटू आर हम वोल्टेज का फॉर्मूला पुट कर देते हैं तो ये फॉर्मूला रहता है आई स्क्वेयर आर. आप वी आई और आई स्क्वेयर में से कोई भी एक याद कर सकती हो। नेक्स्ट है हमारा इम्पेडेंस। इम्पेडेंस जो होती है ये भी रेजिस्टेंस की तरह होती है, लेकिन रेजिस्टेंस हमारे डीसी में होती है, लेकिन और हमारी इम्पेडेंस जो होती है वो हमारी एसी में होती है। इम्पेडेंस और रेजिस्टेंस में क्या फ़र्क है, इसके लिए मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना कि आपको चाहिए तो मैं बना दूंगी उसके ऊपर भी। यूनिट सेम रहती है लेकिन इसको Z के साथ नहीं, सॉरी आर के साथ नहीं, Z के साथ लिखा जाता है। और इसका जो फॉर्मूला रहता है Z square is equals to R square plus X square रहता है। फ्रीक्वेंसी क्या है, हमारी फ्रीक्वेंसी होती है इंडिया में 50 हर्ट्ज रहती हैं, 60 हर्ट्ज वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव्स बन चुकी हैं। वो क्या है उस पर भी मैंने वीडियो बना दी है। और इसकी जो यूनिट रहती है वो हर्ट्ज रहती हैं, एच जेड के साथ हम इसे लिख सकते हैं। और इसका जो रहता है formula F is equal to one divided by T, जहाँ पे टी हम टाइम या पीरियड को लिखते हैं। नेक्स्ट है हमारा इलेक्ट्रिकल एनर्जी। इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हम लिख सकते हैं जाउल के साथ, जे के साथ हम इसे लिख सकते हैं। और इसका फॉर्मूला रहता है one J is equal to K G M square upon S square. Conductance का फॉर्मूला क्या रहता है, ओहम इनवर्स रहता है। ओहम जैसे रेजिस्टेंस का ऊपर फॉर्मूला था ओहम का, इसमें क्या रहेगा, ओहम को हम उल्टा कर देंगे। इसको हम साइमन भी लिख सकते हैं और इसके लिए हम शॉर्ट फॉर्म जी यूज करते हैं। इसका फॉर्मूला रहता है conductance is equals to I upon R. Next है हमारा रेजिस्टिविटी, जिसे हम ओहम मीटर के साथ इसकी यूनिट रहती है और इसको रो के साथ हम लिखते हैं। और इसका फॉर्मूला रहता है R is equal to rho L upon A, where L is length and A is area. Next है हमारा पीरियड। पीरियड को हम सेकंड के साथ लिखते हैं, एस इसको हम शॉर्ट फॉर्म यूज करते हैं सिंबल के लिए। और इसका फॉर्मूला रहता है T is equal to one upon F, जहां पे एफ जो होती है हमारी फ्रीक्वेंसी रहती है। आप चाहें तो पेज का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही में बेल आइकन जरूर दबाइएगा, जिससे आपको मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी सबसे पहले। Thank you, मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो के साथ।